बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alaikum. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Desi style food secret. तो आज मैं आपके साथ देसी घी निकालने की ऐसी टिप शेयर करूंगी जिससे आपका देसी घी बहुत ही जल्दी मिनटों में निकल के तैयार हो जाएगा। तो इसकी परफेक्ट रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी और इसी के साथ मैं इसमें खोए वाली कलाकंद भी बनाऊंगी। तो रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉलो कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो बटन है इसको दबाने से हमारी नई नई वीडियो सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगी। तो आइए रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखिए हमारी तकरीबन एक से डेढ़ किलो के करीब मलाई है। तो ये हमारी दूध से निकली हुई मलाई है, जो घर में हम आम रूटीन में दूध लेके आते हैं उसी के ऊपर की जो मलाई होती है वो मैंने निकाल ली है। इसको फ्रीज़र में रखा हुआ था और इसको मैं इस तरह से हैंड बीटर से बीट करूँगी। तो देखिए मैं इसको हैंड बीटर से कर रही हूँ इस तरह से बीट, और इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालती जाऊँगी और बिल्कुल ठंडा पानी डालूँगी, बर्फ़ का पानी। तो देखिए इस तरह से थोड़ा मैंने इसमें ठंडा बर्फ़ का पानी डाल दिया है और इसको इस तरह से बीट करती जाऊँगी। तो आप हैंड बीटर से भी कर सकते हैं, तो आप इसको ग्राइंडर में ग्राइंड भी कर सकते हैं, उससे भी बहुत आसानी हो जाती है आपको निकालने में। और इस तरह से हम चिल्ड बिल्कुल ठंडा बर्फ़ का पानी डालते जाएंगे और इसको इस तरह से बीट करते जाएंगे। तो देखिए कितना ज़बरदस्त इसका बटर इस तरह से ऊपर आना शुरू हो गया है। अब देखिए मैं इसको हैंड बीटर से भी करके आपको दिखाती हूँ। तो बस हैंड बीटर से भी इसी तरह हम चलाते रहेंगे, एक ही डायरेक्शन में इस तरह से हम इसको घुमाते रहेंगे तो भी हमारा बहुत ही ज़बरदस्त सा बटर निकल के तैयार हो जाता है। तो देखिए बस इस तरह से निकलना शुरू हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी इस तरह से थोड़ी सी बर्फ़। बर्फ़ की इस तरह से बड़े बड़े पीसेस कर लिए मैंने, तो वो इसमें डालती जाऊँगी और इसको इस तरह से बस बीट करती रहूँगी। तो बस पाँच मिनट में ही हमारा अच्छे से मक्खन निकल के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए इसका बटर इस तरह से ऊपर आना शुरू हो गया है। तो बस इसी तरह मैं थोड़ा सा और इसमें बर्फ़ डालूंगी ताकि हमारी बहुत अच्छे से क्लीन हमारा बटर रेडी हो जाए। तो थोड़ा सा मैं आइस क्यूब्स को और डाल दूंगी इसके अंदर। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसमें बर्फ़ डाल दी है और अब इसको दोबारा से दो से तीन मिनट तक इस तरह से बीट करूँगी तो हमारा बिल्कुल बटर रेडी हो चुका है। तो देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा बटर इसके ऊपर आ चुका है। तो आप इसको हैंड बीटर से भी कर सकते हैं, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर हो उससे भी कर सकते हैं, आप इसको ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बटर कितना ज़बरदस्त है, इसका निकल चुका है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हमारा बटर बनके तैयार हो चुका है। तो बस इसी तरह एक से दो मिनट तक इसको दोबारा से इस तरह से बीट करूंगी ताकि हमारा सारा बटर इकट्ठा हो जाए और ऊपर आ जाए। तो देख रहे हैं आप कितना ज़बरदस्त हमारा बटर सिर्फ पाँच से दस मिनट में ही इस तरह से निकल के तैयार हो चुका है।
तो इसके लिए हमें बर्फ़ का इस्तेमाल बहुत लाजमी करना है। तो ये देखिए, इसको बस इस तरह से हाथों से निकाल लेंगे। आप किसी भी स्टेनर में इसको डालकर इस तरह से छान लें। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त सा हमारा बटर रेडी हो चुका है। तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हमारा ये बटर बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह मैं सारे बटर की इस तरह से निकाल लूँगी और हाथों से इस तरह से प्रेस कर रही हूँ ताकि इसका जो पानी होगा एक्स्ट्रा वो सारा निकल जाए और हमें इसका पानी खुश्क करने में आसानी हो जाए ताकि जल्दी से हमारा घी बन के रेडी हो जाएगा। तो बस देखिए इसी तरह हमारा बटर सारा रेडी हो चुका है। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमारा ये बटर रेडी हो चुका है और कितना ज़्यादा हमारा ये बटर बना है। और घर का देसी घी बहुत ही ज़बरदस्त होता है बाहर के देसी घी से। तो इस तरह से आप भी बहुत ही आसानी से इसका देसी घी निकाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही सख्त सा बटर बन के रेडी हो चुका है। अब इसको हम चूल्हे पे रख देंगे। तो चूल्हे पे रखने के बाद तकरीबन पाँच मिनट तक मैं इसको हाई फ्लेम पे पकाऊंगी ताकि इसका पानी जल्दी ड्राई हो जाए और इसको चम्मच से इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि नीचे तले में चिपके नहीं। तो बस तकरीबन पाँच मिनट तक बस इसी तरह मैं इसको पका लूँगी ताकि ये अच्छे से पिघल जाए और नीचे तले में चिपके नहीं, इसलिए चम्मच को हम इस तरह से चलाते रहेंगे। तो ये देखें धीरे धीरे हमारा ये बटर पिघलना शुरू हो रहा है। तो ये देखिए हमारा इस तरह से घी निकलना शुरू हो गया है। तो अब इसका ज़्यादा कलर डार्क ना हो और बहुत ज़्यादा इसको पकाना ना पड़े, तो इसके लिए हम इसमें एक टेबल स्पून भर के इस तरह से घर का जो आटा होता है नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं वो एक टेबल स्पून भर के इसमें डाल देंगे ताकि इससे पानी जल्दी ड्राई हो जाएगा और हमारा घी जल्दी से निकल के ऊपर आ जाएगा। तो इस तरह आटा डालने से हमारा आटा अच्छे से पानी को सोख कर लेता है, तो ये हमारा जल्दी घी निकल जाता है और इस तरह से इसका कलर भी ज़्यादा ख़राब नहीं होता है और ये हमारा खोया भी बिल्कुल जला नहीं है। तो बस इसी तरह वाइट वाइट हमारा खोया रहेगा और इसकी मिठाई भी बहुत ज़बरदस्त बनेगी। तो ये देखिए हमारा घी बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसका पानी भी अच्छे से ड्राई हो चुका है ताकि ये आपका घी ज़्यादा अरसे तक ख़राब ना हो सके। तो इसका पानी बिल्कुल हमें ड्राई करना है ताकि आपका घी ख़राब ना हो। अगर आपके इसमें पानी के थोड़ा सा भी छींटा रह जाता है तो आपका घी जल्दी ख़राब होने का ख़तरा होता है। तो इस तरह से बिल्कुल इसका पानी ड्राई हो जाना चाहिए। तो बस अब इसको इस तरह से स्टेनर में छान लेंगे और उसको निकाल लेंगे हम। तो देखा आपने कितनी जल्दी हमारा कितना ज़बरदस्त सा देसी घी बन के तैयार हो चुका है और घर के देसी घी की तो बात ही कुछ और होती है। तो ये देखिए बाहर का देसी घी बहुत महंगा मिलता है और आप घर की मलाई से बहुत ही ज़बरदस्त सा इस तरह से घी निकाल के तैयार कर सकते हैं। और अब जो घी छानने के बाद हमारा इस तरह से खोया निकल गया है, इसको इस तरह से चूल्हे पे रखेंगे और इसका पानी बिल्कुल इस तरह से हम दबा दबा के इसको खुश्क कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से बिल्कुल हमारा खोए की शक्ल लग रही है, बहुत ज़्यादा इसका डार्क कलर भी नहीं हुआ है, ना ही ये जला है। तो इस तरह से अगर हम शुरू में आटा डाल देंगे इसके अंदर तो ये नीचे से चिपकना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए हम थोड़ा सा इसका पानी ड्राई होने के बाद लास्ट में इसके अंदर आटा डालेंगे ताकि फ़ौरन से इसका घी ऊपर आ जाए और इसका कलर भी ज़्यादा डार्क ना हो। तो देखिए इसका पानी इस तरह से ड्राई हो चुका है।
तो अब इसमें मैं देखें इस तरह से दो टेबल स्पून भर के मैंने इस तरह से मिल्क पाउडर ले लिया है, तो वो इसमें डाल दूँगी ताकि हमारा इसमें अच्छे से फ्लेवर भी आ जाए और ये अच्छे से पानी को सोख कर ले और हमारी मिठाई बनने में आसानी हो सके। तो देखिए बस मिल्क पाउडर डालकर मैंने इसको दो से तीन मिनट तक इस तरह से पका लिया है ताकि ये अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए। और ये देखिए कितना कितना अच्छा ये ड्राई हो चुका है। और अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी चीनी। तो तीन टेबल स्पून के करीब मैंने इस तरह से चीनी ले ली है। आप कम ज़्यादा मीठा जिसके हिसाब से आप इसके अंदर चीनी को ऐड कर सकते हैं। मैंने तकरीबन तीन से चार टेबल स्पून के करीब इसके अंदर चीनी डाली है, तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो बस इस तरह से चीनी को घुल जाने तक इसके अंदर पका लूँगी। और इसके अंदर अब मैं डालूँगी एक इलायची को इस तरह से मैंने थोड़ा सा कूट लिया था, खोल के इसमें डाल दूँगी। और इसको थोड़ा सा चीनी का पानी जो है उसको ड्राई होने तक इसमें पका लूँगी ताकि ये जमने में आसानी हो सके। तो ये देखिए चीनी का भी पानी इसमें इस तरह से ड्राई हो चुका है। तो बस हमारी ये बर्फ़ी जमने के लिए तैयार हो चुकी है। तो अब चूल्हे को बंद कर देंगे और किसी भी इस तरह से प्लेट में या किसी भी सांचे में इसको इस तरह से जमा देंगे। तो देखिए कितनी ज़बरदस्त सी हमारी बिल्कुल लग रही है ना खोए वाली बर्फ़ी। तो ये देखिए बस इसको इस तरह से डाल दूँगी और इसके अंदर मैं इसको स्पैचुला से ही सेट कर लूँगी। तो इस तरह से हमारी ये देखिए खोए वाली बर्फ़ी इस तरह से रेडी हो चुकी है। आप इसको खोए वाली बर्फ़ी बोलें या कलाकंद बोलें तो खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो देखिए इस तरह से मैंने कुछ इस तरह से बादाम के पीसेस कट कर लिए हैं। तो इसको मैं इस तरह से इसके ऊपर डाल दूँगी और इसको भी स्पैचुला से इस तरह से दबा दूँगी ताकि इसके अंदर ये अच्छे से सेट हो जाए। तो जब ये सेट होगी तो इसी के साथ ये भी इसके अंदर सेट हो जाए, ये अलहदा से निकले नहीं तो ये इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाएगी। और इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी तकरीबन एक से दो घंटे के लिए। फ्रिज में रख दिया है मैंने और फ्रीज़र में से निकाल लिया है मैंने। अब इसको मैं इस तरह से कट करूँगी तो देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी ये सेट हो चुकी है। तो कोई यकीन ही नहीं कर पाएगा कि आपने ये बर्फ़ी किस तरह से बनाई है। तो ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त, उसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त आता है। तो बस इस, इसके हम इस तरह से पीसेस कट कर लेंगे। तो देखा आपने कितनी ज़बरदस्त सी हमारी मिठाई बन के तैयार हो चुकी है। तो बिल्कुल खोए की तरह ये मिठाई लगती है, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो सिर्फ एक ही चीज़ से हम दो रेसिपियाँ बहुत आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही। तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ रेसिपी को शेयर भी कर दिया करें। तो आप कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी है। हमें आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी लेकर। तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।